मेरी आवाज ही मेरी पहचान है। इस गाने को जिसने गाया उसने उसे चिरार्थ भी किया। नमस्कार, BCN NEWS की स्पेशल रिपोर्ट में मैं दिशा आप सभी का स्वागत करती हूँ। सुरों की रानी, भारत देश के खास रत्नों में से एक लता जी देश विदेश सभी जगह अपनी आवाज की वजह से जानी जाती थी। लता जी का नाम Guinness book of world record में भी दर्ज है। उन्होंने सबसे ज्यादा गाने गाकर एक रिकॉर्ड बनाया है। लता जी ने लगभग तीस हजार गाने 20 अलग भाषाओं में 1948 से 87 तक गाए हैं। 75 साल की आयु में भी 20 साल की लड़की की आवाज में गाने वाली लता दीदी का आज देहांत हो गया। सुर सम्राज्ञी लता दीदी की मृत्यु से संपूर्ण संगीत जगत को एक बहुत बड़ी क्षति पहुंची है। उनके जाने के साथ ही एक युग समाप्त हुआ है, लेकिन उनकी यादें और उनके गाने हमेशा ही हर किसी के जहन में ताज़ा रहेंगे। उनकी इन्हीं यादों को ताज़ा करने के लिए पेश है हमारी ये स्पेशल रिपोर्ट।
भारत की स्वर कोकिला लता मंगेशकर ने 20 भाषाओं में तीस हजार गाने गाए हैं। उनकी आवाज़ सुनकर कभी किसी की आंखों में आंसू आए तो कभी सीमा पर खड़े जवानों को सहारा मिला। उन्होंने स्वयं को पूर्णतः संगीत को समर्पित कर रखा, लेकिन उनकी पहचान भारतीय सिनेमा में एक पार्श्व गायक के रूप में रही। अपनी बहन आशा भोसले के साथ लता जी का फिल्मी गायन में सबसे बड़ा योगदान रहा है। लता दीनानाथ मंगेशकर का जन्म 28 सितंबर उन्नीस सौ उनतीस को इंदौर, मध्य प्रदेश में हुआ था। लता मंगेशकर के पिता दीनानाथ मंगेशकर एक कुशल रंगमंचीय गायक थे। दीनानाथ जी ने लता को तब से संगीत सिखाना शुरू किया जब वे पाँच साल की थी। उनके साथ उनकी बहनें आशा, उषा और मीना भी सीखा करती थी। लता अमान अली खान साहब और बाद में अमानत खान के साथ भी पढ़ी। लता मंगेशकर हमेशा से ही ईश्वर के द्वारा दी गई सुरीली आवाज़, जानदार अभिव्यक्ति व बात को बहुत जल्द समझने वाली अविश्वसनीय क्षमता का उदाहरण रही है। इन्हीं विशेषताओं के कारण उनकी इस प्रतिभा को बहुत जल्द ही पहचान मिल गई थी। हालांकि पाँच वर्ष की छोटी आयु में ही आपको पहली बार एक नाटक में अभिनय करने का अवसर मिला। शुरुआत अवश्य अभिनय से हुई, किंतु लता जी की दिलचस्पी तो संगीत में ही थी। वर्ष 1942 में इनके पिता की मौत हो गई। इस दौरान ये केवल तेरह वर्ष की थी। नवयुग चित्रपट फिल्म कंपनी के मालिक और इनके पिता के दोस्त मास्टर विनायक ने इनके परिवार को संभाला और लता मंगेशकर को एक सिंगर और अभिनेत्री बनाने में मदद की।
सफलता की राह कभी भी आसान नहीं होती। लता जी को भी अपना स्थान बनाने में बहुत कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। कई संगीतकारों ने तो उनको शुरू शुरू में उनकी पतली आवाज़ के कारण काम देने से साफ मना कर दिया था। उस समय की प्रसिद्ध पार्श्व गायिका नूरजहां के साथ लता जी की तुलना की जाती थी, लेकिन धीरे धीरे अपनी लगन और प्रतिभा के बल पर उन्हें काम मिलने लगा। लता जी की अद्भुत कामयाबी ने लता जी को फिल्मी जगत की सबसे मजबूत महिला बना दिया था। लता जी को सर्वाधिक गीत रिकॉर्ड करने का भी गौरव प्राप्त है। फिल्मी गीतों के अतिरिक्त उन्होंने गैर फिल्मी गीत भी बहुत बखूबी से गाए हैं। लता जी की प्रतिभा को पहचान मिली सन उन्नीस सौ सैंतालीस में, जब फिल्म आपकी सेवा में उन्हें एक गीत गाने का मौका मिला। इस गीत के बाद लता जी को फिल्म जगत में एक पहचान मिल गई और एक के बाद एक कई गीत गाने का मौका मिला। इनमें से कुछ प्रसिद्ध गीतों का उल्लेख करना यहाँ अप्रासंगिक न होगा, जिसे उनका पहला शाहकार गीत कहा जाता है वह उन्नीस सौ उनपचास में गाया गया आएगा आने वाला, जिसके बाद उनके प्रशंसकों की संख्या दिनों दिन बढ़ने लगी। इस बीच उन्होंने उस समय के सभी प्रसिद्ध संगीतकारों के साथ काम किया। Anil Biswas, Salil Chowdhury, Shankar Jaikishan, S D Burman, R D Burman, Naushad, Madan Mohan, C Ramchandra इत्यादि सभी संगीतकारों ने लता जी की प्रतिभा का लोहा माना। लता जी ने दो आंखें बारह हाथ, दो बीघा जमीन, मदर इंडिया, मुगले आजम आदि महान फिल्मों में गाने गाए हैं। उन्होंने महल, बरसात, एक थी लड़की, बड़ी बहन आदि फिल्मों में अपनी आवाज के जादू से इन फिल्मों की लोकप्रियता में चार चांद लगाए। इस दौरान उनके प्रसिद्ध गीत थे ओ साजन बरखा बहार आई, आजा रे परदेसी, इतना ना मुझसे तू प्यार बढ़ा, अल्लाह तेरो नाम, एहसान तेरा होगा मुझ पर, ये समा इत्यादि। जनवरी में कोरोना पॉजिटिव पाए जाने के बाद उन्हें मुंबई के एक अस्पताल में भर्ती कराया गया था। बाद में वह निमोनिया से पीड़ित हो गई। हालत बिगड़ने के बाद उन्हें वेंटिलेटर सपोर्ट पर रखा गया था। उनकी हालत में सुधार के बाद वेंटिलेटर सपोर्ट भी हट गया था, लेकिन 5 फरवरी को उनकी स्थिति बिगड़ने लगी और उन्हें फिर से वेंटिलेटर सपोर्ट पर रखा गया। आखिरकार 6 फरवरी को स्वर कोकिला ने आखिरी सांस ली।
स्वर संग्रामिनी लता मंगेशकर, इनके बारे में जितना कहा जाए उतना कम है। उनके निधन के साथ ही संपूर्ण साहित्य जगत को एक बहुत बड़ी हानि पहुंची है। मेरी और बीसीएन की संपूर्ण टीम की ओर से लता दीदी को भावपूर्ण श्रद्धांजलि।